हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं हमारे Material Costing इस चैप्टर का आपका stock ledger का क्वेश्चन। इसके पहले स्टूडेंट्स हमने अलग-अलग सम्स सॉल्व किए हैं और यहाँ पर भी इस क्वेश्चन में हम लोग एक अलग टाइप क्या करेंगे, कवर करने वाले हैं। तो इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को Subscribe कर ले ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहे। सो स्टूडेंट्स, अब इस क्वेश्चन में देखिए क्या कहा है उन्होंने। From the following details find out the closing stock of a company as per FIFO method and weighted average method. इसका मतलब आपको दोनों मेथड से क्या करना है, सॉल्व करके शो करना है बाय प्रिपेयरिंग stock ledger. और यहाँ पे आपको डेट वाइज ट्रांजैक्शंस दिए हुए हैं और एक लास्ट में उन्होंने एक इन्फॉर्मेशन भी दिया है जहाँ पर उन्होंने कहा on eighteenth March 2018 40 units were found damage, ठीक है, and had to be discard. तो अभी इसका क्या करना है वो भी हम लोग इस क्वेश्चन में देखेंगे। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन को। तो सबसे पहले हम लोग FIFO मेथड से इसे सॉल्व करेंगे। तो पहले मैं हेडिंग लिख देता हूँ ऊपर, stock ledger by FIFO method. इसके बाद हमारा टेबल, इसका हमारा फॉर्मेट जो कि फिक्स है, डेट, परचेस, इशू और बैलेंस। और परचेस, इशू और बैलेंस तीनों में हमारे तीन तीन कॉलम आते हैं, that is quantity यानी यूनिट्स, रेट और आपका अमाउंट या टोटल आप लिख सकते हो, ठीक है। Quantity, rate, amount, same way quantity, rate, amount, okay. अब हमें डेट वाइज ट्रांजैक्शन को यहाँ पर क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। तो सबसे पहले आप क्वेश्चन में देख पाएंगे फर्स्ट मार्च 2018 को उन्होंने बैलेंस दिया हुआ है आपको 400 यूनिट्स। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा, ठीक है ना। और ओपनिंग बैलेंस को हम कहाँ लिखते हैं, डायरेक्टली बैलेंस के कॉलम में। उसका रेट दिया है हमें 14। तो सबसे पहले फर्स्ट मार्च को राइट बैलेंस में डायरेक्टली लिखेंगे हम लोग क्वांटिटी, यूनिट्स कितना दिया हुआ है 400 और उसका रेट हमें दिया हुआ है 14। मल्टीप्लाई करने पर हमें वैल्यू मिल जाएगा 5600। उसके बाद सेकेंड मार्च 2018 को हम लोगों को उन्होंने कहा कि 300 यूनिट्स क्या किया है हमने, परचेस किया है। सो सेकेंड मार्च को हम लोग परचेज में रिकॉर्ड करेंगे 300 यूनिट्स। रेट हमें दिया हुआ है 15, तो हम लोग यहाँ पर रेट 15 ले लेते हैं। 300 इंटू 15 मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर वैल्यू 4500, ठीक है। अब क्योंकि हम FIFO मेथड फॉलो कर रहे हैं तो FIFO मेथड क्या कहता है आपको कि पहले आप जो पुराना बैलेंस है वो लिखते हो और जो नया क्वांटिटी हमने परचेस किया वो उसके आपको नीचे लिखना है। सो 414 के हिसाब से 5600, 315 के हिसाब से आ जाएगा 4500, ओके। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट कहा है फोर्थ को, दैट इज़ फोर्थ मार्च को अगेन आपने 200 यूनिट्स क्या बोला है, परचेस में दिया हुआ है, ठीक है। सो अगेन हम लोग परचेस में रिकॉर्ड करेंगे। क्वांटिटी कितना दिया हुआ है 200, उसका रेट दिया हुआ है अगेन 15, ठीक है। मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू आएगा आपको 3000। अब क्योंकि FIFO मेथड है तो अगेन आपको वैसे ही करना है, राइट। पहले वाले स्टॉक दोनों हमने लोग लिख देते हैं और ये जो नया लॉट हमने परचेस किया वो उसी के नीचे ले लेते हैं, ठीक है।
क्लियर। इसके बाद आपको नेक्स्ट लेना है फिफ्थ को। फिफ्थ डेट को देखिए, फिफ्थ मार्च को उन्होंने कहा हमने 400 यूनिट्स सेल करने हैं, राइट। उसका रेट हमें दिया हुआ है 20, बट हम लोग इस सेल के रेट को हमेशा इग्नोर करते हैं। Stock ledger में हम लोग उसको सेल्स के रेट पर कभी रिकॉर्ड करते नहीं हैं, ठीक है। इसके पहले भी हमने क्वेश्चंस कवर किए हैं ऐसे। सो फिफ्थ डेट को हमें अभी सेल यानी कि इशू में रिकॉर्ड करना होगा। कितना यूनिट्स, 400। बट हम लोग FIFO मेथड फॉलो कर रहे हैं, तो FIFO मेथड क्या कहता है कि पुराना लॉट पहले बेचना है। सो जो हमें 400 सेल करना है वो हम लोग कौन से लॉट में से बेचेंगे, ये फर्स्ट वाले लॉट में से। तो वो मैं ले लेता हूँ यहाँ पे 400, राइट। रेट हमारा 14 और वैल्यू आएगा 5600। अब बैलेंस रिकॉर्ड करना है हमें, तो इशू करने के बाद अगर आप देखोगे तो लास्ट टाइम आपके पास तीन लॉट थे, 400, 300 और 200। उसमें से आपने ये 400 का जो लॉट था 14 रुपीज़ वाला वो पूरा सेल कर दिया है। अब आपके पास क्या बचेगा, तो 300 यूनिट्स बचेंगे 15 वाले, 4500 वैल्यू, और सेम वे 200 यूनिट्स भी बचा है आपका 15 रुपीज़ वाला, वैल्यू 3000 है, ठीक है। फिफ्थ के बाद आपका नेक्स्ट डेट है यहाँ पे टेंथ। टेंथ को अगेन आपको कहा है 100 यूनिट सेल करना है, रेट दिया है 22, बट हम लोग उसको इग्नोर करेंगे सेल के रेट को। अगेन टेंथ को मैं सेल रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अगेन इशू के कॉलम में लिखेंगे। इस टाइम हमें 100 यूनिट्स इशू करने हैं, तो हमारे पास देखिए बैलेंस में पुराना वाला क्वांटिटी कितना है 300, नया वाला क्वांटिटी कितना है 200। क्योंकि FIFO मेथड है इसका मतलब हम पहले लॉट में से पहले बेचेंगे। सो जो हमें 100 यूनिट्स का सेल करने का ऑर्डर है उसमें हम लोग 300 यूनिट्स जो है हमारे उसमें से हम लोग 100 यूनिट्स देने वाले हैं, ठीक है ना, राइट। उसका रेट 15 था, सो वैल्यू हो जाएगा 1500। अब बैलेंस की बात करें तो पहले लॉट में से यानी कि 300 के लॉट में से आपने 100 यूनिट्स दिए थे, तो आपके इस उस लॉट में अभी कितने बचेंगे, 215 के हिसाब से 3000। और ये जो नीचे वाला लॉट है हमारा, हमारा वो हमने ऐसा ही रखा है, तो उससे हम लोग एज इट इज़ लिख देते हैं, ठीक है। सो स्टूडेंट्स अब नेक्स्ट डेट आपका सेवनटीन, सेवनटीन को उन्होंने कहा है 300 यूनिट्स आपने परचेस किए हैं और रेट यहाँ पर दिया हुआ है 20। बट यहाँ पर एक करेक्शन है स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे ये जो रेट है 20 इसको आप रेट 16 कर देंगे। क्या लेना है आपको, रेट रुपीज़ 16 लेना है। There is a correction in this, okay. So हम सेवनटीन्थ को हम लोग यहाँ पर रिकॉर्ड करते हैं 300 यूनिट्स परचेज में। क्या रेट के हिसाब से रिकॉर्ड कर रहे हैं हम लोग, 16 के हिसाब से, ठीक है। तो there is a correction, I repeat, यहाँ पे 20 के जगह पे हम 16 ले रहे हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू आ जाएगा आपको 4800। अब FIFO मेथड है तो पहले पुराने लॉट्स को लिखा जाएगा, राइट। तो पुराने जो दोनों लॉट्स है वो मैं लिख देता हूँ, और ये जो नया लॉट हमने परचेज किया वो उसके नीचे लिख देंगे हम 316 के हिसाब से 4800। अब सेवनटीन के बाद नेक्स्ट ट्रांजैक्शन आपको 20 का दिया हुआ है, लेकिन हमें नीचे इंफॉर्मेशन में एक एटीन्थ का एक ट्रांजैक्शन दिया था, तो पहले वो रिकॉर्ड करेंगे।
एटीन को उन्होंने क्या कहा था, 40 यूनिट्स जो थे वेर फाउंड डैमेज्ड, राइट, मतलब खरा था, खराब हालत था उसका, और वेर डिस्कार्डेड मतलब हमने उसको क्या कर दिया, स्क्रैप कर दिया। तो इस केस में आपको इशू में रिकॉर्ड करना होगा क्योंकि क्वांटिटी क्या हो रहा है, कम हो जा रहा है, ठीक है। सो एटीन को हम लोग 40 यूनिट्स जो है, राइट, वो डिस्कार्ड कर रहे हैं, तो हम लोग इशू करके इसको रिकॉर्ड करेंगे। और क्योंकि हम FIFO मेथड फॉलो कर रहे हैं तो ये अज्यूम किया जाएगा कि ये पुराने लॉट में से गया है, इसीलिए ये 200 वाला जो हमारा लॉट है हम इसमें से ये 40 यूनिट्स गए हैं ऐसा शो करेंगे। और उसका रेट 15 था तो यहाँ पर हम लोग रेट ले लेते हैं 15, वैल्यू आ जाएगा 600। बैलेंस की बात करें तो 200 यूनिट्स में से 40 यूनिट्स चले गए, तो अभी 160 यूनिट्स बचेगा आपका, रेट 15, वैल्यू आएगा 2400। सेकेंड लॉट जो 200 का है वो एज इट इज़ है तो वो इसे लिख देता हूँ, और 300 का जो लॉट है आपका उसको भी हम लोग एज इट इज़ लिख देंगे, ठीक है। एटीन के बाद आपका नेक्स्ट डेट है 20। 20 को उन्होंने कहा है 250 यूनिट्स क्या करना है आपको, सेल करना है। सो 20 को हम लोग क्या कर रहे हैं, सेल करते हैं 250 यूनिट्स, तो आपको इशू में दिखाना है। बट जैसे कि हमें पता है कि हम FIFO फॉलो कर रहे हैं तो उसमें पुराने लॉट को पहले बेचा जाता है, तो 250 यूनिट जो हमें सेल करने हैं उसमें हम पहले ये जो 160 का लॉट है हम उसमें से देंगे, ठीक है। तो 160 का पूरा लॉट मैं दे देता हूँ। मुझे टोटल 250 सेल करना था, हमने 160 दे दिया, और कितना हमें देना है अभी 90 यूनिट्स। तो हम लोग जो सेकेंड लॉट है 200 यूनिट्स का, इसमें से हम 90 यूनिट्स इशू करेंगे। उसका रेट कितना है 15, मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू आ जाएगा आपको 1350। रही बात बैलेंस की, तो लास्ट टाइम हमारे पास तीन लॉट थे, 160, 200 और 300। इसमें से ये 160 का लॉट पूरा चला गया है। 200 में से हमने 90 यूनिट्स इशू किए हैं, हमारे पास अभी 110 यूनिट्स बचेंगे, ठीक है ना। और उसका रेट 15 होगा, मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू मिलेगा आपको 1650। और ये जो 300 यूनिट्स है 16 रुपीज़ वाले, इनको अभी तक हमने इशू नहीं किया है, तो ये हमारे पास एज इट इज़ रहेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पे हमने सारे ट्रांजैक्शन डेट वाइज रिकॉर्ड कर लिए हैं, इसके बाद और कोई ट्रांजैक्शन बचा नहीं है। तो अब हमारे पास ईयर एंडिंग मतलब मंथ एंड पे हमारे पास दो क्वांटिटीज़ अवेलेबल है, तो मेरा टोटल क्लोजिंग स्टॉक कितना हो जाएगा, इन दोनों यूनिट्स को ऐड करेंगे तो 410 यूनिट्स, और उनका वैल्यू कितना हो जाएगा 1650 प्लस 4800, आपका 6450 आपका जो है वो क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू हो जाएगा, और क्लोजिंग स्टॉक का क्वांटिटी होगा 410, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा ये सम FIFO मेथड के हिसाब से सॉल्व करके हुआ। अब हमें इसे weighted average method के हिसाब से सॉल्व करना है। तो आइए अब वेटेड एवरेज के लिए वापस से इसी तरह से हम लोग टेबल बना के इसे सॉल्व करते हैं।
सो यहाँ पर मैं ऊपर लिख देता हूँ, right, stock ledger weighted average method. Again same table बना लेंगे हम लोग, डेट, परचेस, इशू और बैलेंस। परचेस की जगह पर आप रिसीट्स भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे quantity, rate, amount, same way quantity, rate, amount और क्वांटिटी, रेट, अमाउंट। अब आपको अगेन सबसे पहला फर्स्ट डेट को यानी कि फर्स्ट मार्च को ओपनिंग बैलेंस रिकॉर्ड करना है। सो हमेशा की तरह हम उसके डायरेक्टली बैलेंस के कॉलम में लिखेंगे। यहाँ पर हमें कहा गया है 400 यूनिट्स थे और रेट दिया गया था 14। सो यहाँ पर हम लोग डेट लिख देते हैं पहले, 400 यूनिट्स डायरेक्टली बैलेंस के कॉलम में लिख रहे हैं, रेट हमें 14 दिया है तो मल्टीप्लाई करके वैल्यू मिलेगा आपको 5600, ठीक है। इसके बाद सेकेंड डेट को परचेज रिकॉर्ड करना है आपको, तो हम लोग परचेस यानी कि रिसीट या परचेस के कॉलम में हम लोग लिखेंगे इसे। 300 यूनिट्स परचेस किया है बोला, रेट बताया 15, तो यहाँ पर रेट ले लेते हैं 15, मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू मिलेगा आपको 4500। अब स्टूडेंट्स FIFO मेथड में हम क्या करते थे, बैलेंस लिखते समय पुराने लॉट को पहले लिखते थे, नए लॉट को नीचे लेते थे, राइट। बट वेटेड एवरेज में हम ऐसा नहीं करते। वेटेड एवरेज में हम लोग क्या करते हैं, पुराने लॉट और नए लॉट को मिक्स कर देते हैं। तो इसीलिए आपको क्या करना होता है, यहाँ पर यूनिट्स और नए यूनिट्स को ऐड करके लिखेंगे, अमाउंट और नए अमाउंट को ऐड करके लिखेंगे, ठीक है। सो 400 प्लस 300 कितना हो जाएगा, 700, 5600 और 4500 हो जाएगा आपका यहाँ पे 10100। और इस 10100 को जब हम डिवाइड करेंगे 700 से तो हमें ये वैल्यू मिलेगा 14.42, ठीक है। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट डेट बोला है फोर्थ को अगेन आपने परचेज किया है 200 यूनिट्स, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोग फोर्थ डेट को रिकॉर्ड करते हैं 200 यूनिट्स, रेट हमें दिया हुआ है 15, सो मल्टीप्लाई करने पर आपको वैल्यू मिलेगा 3000। अगेन आपको बैलेंस रिकॉर्ड करना है तो फिर आपका रेट चेंज होगा, ठीक है। यहाँ पर भी हमने रेट कैसे निकाला है, यहाँ पे 10,100 डिवाइडेड बाय 700 करना है आपको, तब आपको ये रेट मिलेगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर हम लोगों ने परचेज रिकॉर्ड किया, अब अगेन, अगेन हमें बैलेंस लेना है तो यूनिट यूनिट ऐड करेंगे तो 700 प्लस 200 आपका आ जाएगा 900, 10,100 प्लस 3000 हो जाएगा आपका 13,100। 13,100 को हम 900 से डिवाइड कर लेते हैं तो यहाँ पर आप, आपको रेट मिलेगा 14.56 ले रहे हैं हम। कैल्सी पर अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको 14.555 रिकरिंग आएगा, राइट। तो स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पर थर्ड नंबर 5 से बड़ा है या 5 है तो हम लोग इसको राउंड ऑफ करके यहाँ पर लिख रहे हैं। बट जब आप कैलकुलेशन करोगे आगे कहीं पर तो याद रखिएगा कि इस रेट के जगह पर आप पॉइंट के बाद 4 नंबर तक लोगे, यानी कि 14.5555, ठीक है ना। सो फोर्थ के बाद देखिए आप फिफ्थ को उन्होंने कहा है कि 400 यूनिट्स क्या करना है, हमें सेल करना है। रेट 20 दिया है बट हम लोग ये सेल का रेट लेते नहीं है, राइट। सो अभी हम लोग फिफ्थ को रिकॉर्ड करेंगे। सेल जो है वो हमें इशू के कॉलम में रिकॉर्ड करना है, कितना यूनिट्स, 400। अब हमारे पास ये एक ही लॉट अवेलेबल है 14.56 वाला। FIFO में क्या होता था, हमारे पास मल्टीपल स्टॉक्स अवेलेबल होते थे और हम पुराने में से इशू करते थे। बट यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका एक लॉट अवेलेबल है उसी में से आप इशू करेंगे, ठीक है ना। सो 14.56 एक्चुअली में आपका 14.5555 आपको कैलकुलेशन के वक्त लेना है। तो लिखते समय हम दो ही डिजिट्स के साथ 14.56 लिखेंगे, लेकिन आप जब मल्टीप्लाई कर रहे हो इसे 400 इंटू तो 14 पॉइंट कैल्सी पर चार बार आप 5 लेंगे, ठीक है ना। सो आपको आंसर मिलेगा वहाँ पे 58,022.22 ऐसा कुछ आएगा। तो फिर पॉइंट के बाद 50 पैसे से छोटा वैल्यू है तो आप उसको इग्नोर कर देंगे। रही बात बैलेंस क्वांटिटी की, तो 900 यूनिट्स में से अभी 400 यूनिट्स चले गए तो बचेंगे आपके पास 500 यूनिट्स। रेट आपका सेम ही रहेगा, बिकॉज जब परचेज होता है तो आपका रेट बदल जाता है क्योंकि क्वांटिटी नए और अमाउंट मिक्स हो जाते हैं, राइट। लेकिन सेल होने के बाद आपका जो है वो रेट वही रहेगा, बचे हुए यूनिट्स उसी प्राइस से रिकॉर्ड होंगे, ठीक है। तो अब 500 यूनिट्स को अगेन 14.555 से ही मल्टीप्लाई कीजिए, आपको वहाँ पर वैल्यू मिलेगा 7,278। हो सकता है वन रुपीज़ का डिफरेंस आए, तो इसके लिए मैं आपको क्या कहता हूँ, हमेशा वेटेड एवरेज में जब इस तरह से पॉइंट में होता है तो आप पुराने बैलेंस के वैल्यू में से सेल का वैल्यू माइनस कीजिए और आप ये बैलेंस लिखिए तो ये बेटर रहेगा, ठीक है। इसके बाद फिफ्थ के बाद आपको अगेन टेंथ को सेम इशू करना है। सो टेंथ को अगेन हम इशू के कॉलम में रिकॉर्ड करेंगे। कितने यूनिट्स इशू करने हैं हमें, 100। सेल का रेट अगेन हमें नहीं देखना होता, सो 100 यूनिट्स हम 14.56 यहाँ पर लिखते हैं, बट आप कैलकुलेशन करते समय 14.555 लीजिएगा, ठीक है ना। सो आपको यहाँ पे मिलेगा one four five, one thousand four hundred and fifty five point five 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 आएगा आपको, तो इसीलिए हम राउंड ऑफ करके उसको फाइव सिक्स ले लेते हैं, ठीक है। इसके बाद बैलेंस कितने यूनिट बचेंगे, तो 500 में से 100 यूनिट्स इशू हुए तो अब आपके पास बचेगा 400 यूनिट्स। बैलेंस रेट सेम ही रहेगा, अगेन माइनस करके आप लिख सकते हैं डायरेक्टली 7278 माइनस 1456 कीजिए और यहाँ पर बैलेंस लिख देंगे आप 5822। टेंथ डेट के बाद आपका नेक्स्ट डेट है आपका सेवनटीन्थ मार्च, उस दिन आपको परचेज करना है 300 यूनिट्स। सो सेवनटीन्थ डेट लिख देते हैं। परचेज में हम रिकॉर्ड करते हैं 300 यूनिट्स। रेट यहाँ पर अगेन आई रिपीट मिस्टेक है, हम 20 नहीं लेंगे, हम क्या लेंगे 16, ठीक है ना। सो 300 यूनिट्स 16 के हिसाब से 4800। क्वेश्चन में एक एरर है, ये 20 के जगह पर आपको 16 लेना है, ठीक है। अब इसके बाद अगेन बैलेंस लिखना है, तो परचेज के बाद बैलेंस कैसे निकालना था, यूनिट्स यूनिट्स ऐड करके, राइट। तो 400 प्लस 300 आपका 700, अमाउंट में 5822 प्लस 4800 करेंगे आप तो आपको मिलेगा 10,622। अब रेट कैसे निकालते हैं, तो ये वैल्यू जो मिला है आपको अमाउंट, इसको आप यूनिट से डिवाइड करते हो। सो 10,622 डिवाइडेड बाय क्या करेंगे आप, सेवन हंड्रेड, तो आपको आंसर क्या मिलेगा वहाँ पे, four fifteen point one seven four आ रहा है। थर्ड नंबर आपका फोर है यानी फाइव से छोटा है, इसीलिए हम इसे वन ही वन सेवन ही रहने देंगे। लेकिन जब आगे हम मल्टीप्लाई करेंगे इसे तो हम लोग पॉइंट के बाद चार नंबर जो है वो आए हुए वो लेंगे, यानी fifteen point one seven four two आपको लेना है, ठीक है ना। अब एटीन्थ को आपको उन्होंने कहा था कि फोर्टी यूनिट्स हमारे क्या हुए थे, हमने डैमेज होने की वजह से डिस्कार्ड कर दिए थे, मतलब हमें इसे इशू में शो करना पड़ेगा बिकॉज क्वांटिटी हमारे पास से जा रही है, ठीक है। सो फोर्टी यूनिट्स हम इशू करेंगे इसी रेट से। सो फिफ्टीन पॉइंट वन सेवन हम लिख रहे हैं, लेकिन कैल्सी पर जब आप करोगे तो आपको क्या करना है, पॉइंट के बाद चार नंबर लेना है, that is fifteen point one seven four two आप लेंगे, राइट, इंटू क्या करेंगे हम लोग फोर्टी यूनिट्स, तो आपको वैल्यू मिलेगा six hundred and six point nine आएगा। तो इसके लिए हम रुपीज़ में वैल्यू क्या ले लेंगे इसे सिक्स हंड्रेड एंड सेवन। रही बात बैलेंस यूनिट्स की, तो सेवन हंड्रेड में से फोर्टी यूनिट्स गए तो सिक्स सिक्सटी यूनिट्स आपके बचेंगे। रेट यही लिख देते हैं हम लोग, इशू होने के बाद रेट आपका चेंज होता नहीं है। वैल्यू निकालने के लिए अगर आपको कॉम्प्लिकेशन नहीं करना है मल्टीप्लाई करके, तो आप डायरेक्टली क्या कीजिए, टेन थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी टू में से four six hundred and seven जो है माइनस कर देंगे, बचा हुआ बैलेंस यहाँ पे लिख देना है, दैट इज़ टेन थाउजेंड फिफ्टीन रुपीज़। इसके बाद नेक्स्ट आपका है ट्वेंटीथ को आपको उन्होंने क्या कहा है, सेल रिकॉर्ड करना है टू फिफ्टी यूनिट्स का, रेट दिया गया है ट्वेंटी वन। सो यहाँ पर अगेन हम लोग सेल रिकॉर्ड करते हैं कितना यूनिट्स का, टू फिफ्टी, तो इसी में से हम टू फिफ्टी यूनिट्स देंगे, रेट हम लोग यही लेंगे फिफ्टीन पॉइंट वन सेवन, लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा कैल्सी पर मल्टीप्लाई करते समय आपको पॉइंट के बाद के चार डिजिट्स लेने हैं इसमें, यानी fifteen point one seven four two into two fifty करेंगे, आपको वैल्यू मिलेगा वहाँ पे थ्री सेवन नाइन फोर, ठीक है। आपको कैल्सी पर three seven nine three point five five मिलेगा, लेकिन क्योंकि फिफ्टी पैसे से बड़ा आ रहा है अमाउंट, तो इसके लिए आप उसको सेवन नाइन फोर कर देंगे, ठीक है। अब रही बात बैलेंस की, तो सिक्स सिक्सटी में से आपके टू फिफ्टी यूनिट सेल हो गए, तो अब आपके पास कितने यूनिट्स बचेंगे, फोर हंड्रेड एंड टेन। रेट यही रहेंगे हम, और वैल्यू के लिए जैसे कि मैंने आपको कहा पुराने अमाउंट में से ये जो सेल हुआ है उसका अमाउंट माइनस करके लिखेंगे तो वो हमारे लिए ईजी हो जाएगा, ठीक है। सो टेन थाउजेंड फिफ्टीन में से three thousand seven hundred and ninety four minus करते हैं हम, तो यहाँ पर हमें वैल्यू मिलता है six thousand two hundred and twenty one. Okay, so यहाँ पर मंथ एंड पर आपका जो क्लोजिंग स्टॉक है वो फोर हंड्रेड एंड टेन यूनिट्स है और उसका value six thousand two hundred and twenty one rupees आपका क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पर हमारा ये जो सम है वो हमने दोनों मेथड से यानी FIFO और वेटेड एवरेज दोनों मेथड से सॉल्व कर लिया है। ओके, सो यहाँ पे हमारा ये सम खत्म कंप्लीट हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो हमारे लेक्चर्स को लाइक करें, उन पर कमेंट करें और इन्हें अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।
So students, अब आप हमारे WhatsApp Broadcast group को भी ज्वाइन कर सकते हैं for free notes, assignment and all the latest updates related to exams. To join the free WhatsApp group आपको जो है आपका नाम, क्लास और आपका लोकेशन का नाम इस WhatsApp नंबर पर सेंड करना है and you will be added to the WhatsApp broadcast.